वाई चेम्बर के लिए कॉंक्रीट धक्कन बनाना वाई चेम्बर धक्कन वाई चेम्बर की उपरी हिस्से को धक्ती है इसके द्वारा हम वाई चेम्बर की मरमत और सफाई करते हैं इस पार्ट के अंत में आप वाई चेम्बर के लिए कॉंक्रीट धक्कन बना पाएंगे वाई चेम्बर धक्कन में लोहे के डंडे हैं जो की RCC यानि की Renforce Cement कॉंक्रीट की सतर के अंदर एक पैटर्न में है कॉंक्रीट धक्कन बनाने के लिए पहले हम लोहे की चटाई बनाएंगे लोहे के डंडों से जो की 42 cm और 32 cm लंबे हैं और इन्हें सीधी और आड़ी रखेंगे डंडों को एकी दूरी पे यानि की 9 cm की दूरी पे रखेंगे कवर ब्लॉक जिनकी मोटाई 30 mm है लोही की चटाई के नीचे रखे जाते हैं कॉंक्रीट धक्कन की हैंडल को जिसकी उंचाई 10 cm है और 14 cm है धक्कन के बीच में रखेंगे ताकि वर धक्कन से सीथी खड़ी हो फिर हम लोहे की चटाई के उपर 7.5 cm मोटा एक सता 8 cc की लगाएंगे वाई चेंबर के धक्कन को बनाने के तरीके के उपर ध्यान देने से पहले हम एक नजर डालेंगे उन औजारों और सामगरी पर जो हमें चाहिए जो औजार हमें चाहिए वर है नापने की टेप, समकोन रूलर या फुट्टा, स्ट्रेट एज, ट्रावल, छोटा ट्रावल, हथोडी और बांधने की हुक जो सामगरी हमें चाहिए वर है रेत, सिमेंट, बीस मिलिमीटर कोस अग्रिगेट, सिमेंट मोटार जो की एक अनुपाद 6 के हिसाब से है, रिन्फो सिमेंट कॉनक्रीट या RCC, एक अनुपाद 1.5 अनुपाद 3 के हिसाब से, यानि की एक हिस्सा सिमेंट का, 1.5 हिस्सा रेत का और 3 हिस्सा 20 मिलिमीटर कोस अग्रिगेट का, 8 मिलिमीटर के लोहे के डंडे जिनकी लंबाई 3.8 मीटर है, इंटे जिनकी उंचाई 7.5 सेंटिमीटर है, 30 मिलिमीटर कवर ब्लॉक, अखबार, स्टील के वायर, अब हम देखेंगे कि वाय चेंबर के लिए कॉंक्री धकन बनाने के लिए क्या क्या करना पड़ता है, पहले हम कॉंक्री धकन के लिए एक लोहे की चटाई बनाएंगे, एक लोहे के डंडे को 42 सेंटिमीटर की लंबाई पे काटिये, हमें इस लंबाई के चार लोहे के डंडे चाहिए फिर उन पे चौक से नौ सेंटिमीटर की दूरी पे निशानी बनाईए एक और 32 सेंटिमीटर की लोहे के डंडे को काटिए इसी तरह हमें इसी लंबाई की पांच लोहे के डंडे चाहिए दुबारा इन पे 9 सेंटिमीटर की दूरियों पे निशानी बनाईए अब आप दोनों लोहें के डंडों को सीधी और आड़ी निशानियों पे रखे जैसे की दिखाया गया है एक स्टील वायर और बांधने की हुक से जहां पे दो डंडे मिलते हैं उन्हें जोड़िये हमारी लोहे की चटाई अभी तयार है अब हम कौनकी धकन के लिए एक हैंडल बनाएंगे एक हैंडल को बनाईए जिसकी उंचाई 10 cm है और चोढ़ाई 10 cm है हैंडल को ऐसे रखिये ताकि वर लोहे की चटाई के साथ सीधी खड़ी है अब हैंडल को चटाई के साथ स्टील वायर से जोडिये अब हम RCC डालने के लिए जगह पे निशानी लगाएंगे समकोन फुट्टे को जमीन पे रखेंगे और एक 35 सेंटिमीटर की लंबाई पे निशानी बनाएंगे अब फुट्टे के दूसरे तरफ 45 सेंटिमीटर लंबाई पे निशानी बनाएंगे समकोंड को दूसरी दिशा में रखें एक ट्रावल की भदत से आयत के दूसरे आधे पे निशानी लगाईए अब हमें एक आयत मिलेगा जिसकी लंबाई 45 सेंटिमीटर है और चोड़ाई 35 सेंटिमीटर है इसी जगह पे RCC सिमेंट डाली जाएगी अब हम आयत के साइड में 7.5 सेंटिमीटर उंची इंटे लगाना शुरू करेंगे अब आयत के अंदर एक अकपार की शीट बिछाईए अब लोहे की चटाई को अकपार के उपर रखिए अब कवर ब्लॉक को लोहे की चटाई के नीचे रखिए अब हम RCC यानि की रीन्फो सेमेंट कॉंक्रीट को लोहे की चटाई के उपर डालेंगे RCC को कसके सक्ती से भरिये RCC को भरते जाईए तब तक जब तक वर रखे गए इन्टों की उँचाई तक नहीं पहुंचते एक ट्रावल से RCC को बराबर भरिये और लेवल कीजिए दीरे से RCC की सतक को एक स्ट्रेइट एज से थपथप कीजिए यह करने से अंदर फसे हुए बुल-बुले निकल जाएंगे इस धांचे के उपर निरंद थोड़ी-थोड़ी समय पे पानी डालिए अब हम इटों पर हथोड़े की मदद से दीरे से थप-थप करते हुए इंटों को निकाल सकते हैं अब धकन को तीन दिन तक रहने दीजिए अब बहुत सावधानी से धकन को उठाईए और अखबार को धकन के नीचे से निकालिए धकन के साइड को एक ट्रावल से चिखना कीजिए अब हम कॉंक्रीट धकन को वाई चेमबर के उपर रखेंगे जो जगह है चेमबर और धकन के बीच की उन पे सभी तरफ सिमन मोटार से प्लास्टर कीजिए अब एक ट्रावल से सत्र को चिखना कीजिए इसके साथ हम इस पार्ट के आखिर में पहुंच चुके हैं इस पार्ट में हमने वाई चेमबर के लिए एक कॉंकी धकन बनाना सीखा झाल से वाई चुके हैं